Hindu Dharma या ज्योतिष में मंगल ग्रह की कहानी क्या है? Hindu Dharma और ज्योतिष में मंगल या कुज के नाम से जाना जाने वाला मंगल ग्रह ऊर्जा, आक्रामकता और साहस का अग्नि ग्रह है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मंगल पृथ्वी, Bhoomi Devi और योद्धा ऋषि भगवान शिव का पुत्र है। शिव के पसीने से जन्मे मंगल को अक्सर लाल शरीर वाले देवता के रूप में दर्शाया जाता है, जो रक्त, युद्ध और कार्रवाई के साथ ग्रह के संबंध का प्रतीक है। मंगल योद्धा भावना का प्रतिनिधित्व करता है और ज्योतिष में ये हमारी शारीरिक शक्ति, दृढ़ संकल्प और लक्ष्यों को प्राप्त करने की इच्छा को नियंत्रित करता है। यह अग्नि तत्व से जुड़ा है और मेष और वृश्चिक राशि पर शासन करता है। जब जन्म कुंडली में अनुकूल स्थिति में होता है तो मंगल व्यक्ति को बहादुरी, आत्मविश्वास और दृढ़ इच्छा शक्ति का आशीर्वाद देता है। हालांकि पीड़ित मंगल आक्रामकता, आवेग और संघर्ष का कारण बन सकता है। वैदिक अनुष्ठानों में मंगल की पूजा मंगलवार को इसके अशुभ प्रभावों को कम करने के लिए की जाती है। भक्त मंगल को प्रसन्न करने के लिए लाल फूल, मिठाई चढ़ाते हैं और व्रत रखते हैं तथा अपने प्रयासों में साहस और विजय के लिए उनका आशीर्वाद मांगते हैं। कृपया अधिक ज्योतिष जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।